साथियों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब के इस चैनल study ADDA 2.8 में। तो जैसा कि आप सभी लोग देख ही रहे हैं कि आज इसमें क्या पढ़ाया जाएगा, ऊपर ही पहले थंबनेल पर ही बता दिया गया है। इसमें फिजिक्स के जितने भी CLASS 12th के फार्मूलाज हैं वो पढ़ाए जाएंगे चैप्टर 1 के। ऐसे ही सारे चैप्टर्स के आ जाएंगे धीरे धीरे। तो इसमें हम चलिए देख लेते हैं, पहला हमारा FORMULA क्या हो जाएगा, किसी वस्तु पर आवेशित आवेश की गणना करना, Q बराबर एन ई हो जाएगा। और अगर इलेक्ट्रॉन की कमी होती है तो वो धनावेश होता है, और इलेक्ट्रॉन की अधिकता होती है तो वो ऋण आवेश होता है। दो बिंदु आवेशों के बीच बल F बराबर हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. तो देख ही सकते हैं इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी कितनी है, आर। तो अगर प्लस प्लस होंगे दोनों आवेश तो प्रतिकर्षण, और अगर प्लस माइनस होंगे तो आकर्षण, और अगर माइनस माइनस होंगे तो भी प्रतिकर्षण होता है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर हो जाएगा एफ अपान क्यू नॉट, और विद्युत किसी बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो हमें ज्ञात करनी होती है वो E बराबर होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R square. और परिणामी तीव्रता E बराबर हो जाएगा ई सदिश ई सदिश वन प्लस ई सदिश टू प्लस ई थ्री सदिश थ्री, ऐसे ऐसे करते हैं हम पूरा, ये एक सदिश राशि होती है इसीलिए हम इसको सदिश के तरीके से जोड़ते हैं। और परिणामी तीव्रता कैसे ज्ञात की जाती है ये देख लेते हैं। अगर दोनों एक ही दिशा में है, परिणामी तीव्रता जो परिणामी तीव्र वो जो तीव्रता है विद्युत क्षेत्र की वो दोनों एक ही दिशा में, तो परिणामी तीव्रता ज्ञात करने के लिए तो हम E बराबर E one E plus E two सीधा कर देते हैं। और अगर दोनों विपरीत दिशा में तो E one minus E two कर देते हैं। और अगर किसी कोण थीटा पर है, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है ना थीटा पर, किसी कोण थीटा पर है तो हम इसको क्या कर देते हैं, E बराबर अंडर रूट ई वन का स्क्वायर प्लस ई टू का square plus two E one E two cos theta. तो चलिए हम देखते हैं आगे के FORMULA. विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, तो इसमें हम देखते हैं P बराबर हो जाएगा Q into two L. विद्युत आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र की, बिंदु आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ये पहले ही हमने पढ़ लिया, लेकिन फिर एक बार देख लेते हैं। E बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये एक तरीके से FORMULA रिवीजन है, तो इसको आप लोग सिर्फ ये ना सोचिए कि इसमें FORMULA प्रूव करके समझाए जाएंगे या सब कुछ किया जाएगा, सिर्फ FORMULA आपको बताया जाएगा। विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अच्छी स्थिति में हम देख लेते हैं one upon four pi epsilon naught two P upon R cube. और इसमें देख लेते हैं विद्युत द्विध्रुव के निरक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught P upon R cube. यहाँ पर टू पी है, इसमें देखिए दोनों में सिर्फ थोड़ा सा अंतर है, इसमें टू पी है, इसमें सिर्फ क्या है, पी है। तो अब हम देखिए चलते हैं एक समान विद्युत क्षेत्र, एक समान विद्युत क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव पर बल युग्म आघूर्ण, बल युग्म आघूर्ण को किससे प्रदर्शित किया जाता है, टाउ से। तो टाउ बराबर क्या हो जाएगा, पी साइन थीटा। इसको सदिश में जब लिखेंगे तो सदिश टाउ बराबर पी सदिश इंटू ई ई सदिश। विद्युत फ्लक्स, विद्युत फ्लक्स का क्या FORMULA हो जाएगा, फाई बराबर ई एक साइन, ई एक cos theta, sorry guys sine नहीं है कॉस थीटा। गॉस का परिमेय, चलिए हम देख लेते हैं गॉस का परिमेय क्या कहता है। गॉस का परिमेय सीधा यही होता है, उसका जो विद्युत फ्लक्स होता है उसके आवेश के कुल एक बटा एप्सिलॉन not गुना होता है। तो गॉस का परिमेय हम देख लेते हैं। इसमें अगर किसी एक बंद परिपृष्ठ के अंदर है तो उसमें हम देखते हैं ज़ीरो होता है विद्युत फ्लक्स, और दूसरे में यहाँ पर जब एक आवेश उपस्थित हो जाता है तो हम देखते हैं one upon epsilon naught into Q one होता है, और जब तीसरे में हम देखते हैं तो इसमें फ्लक्स होता है बाहर जो होता है वो बंद आवेश के पृष्ठ के बाहर जो आवेश होता है उसका जो FORMULA हो जाएगा one upon epsilon naught into Q one Q Q one minus Q two. तो अब आगे देखते हैं आवेश का रेखीय घनत्व लेमडा बराबर हो जाएगा क्यू अपान एल, और आवेश का पृष्ठीय घनत्व सिग्मा बराबर हो जाएगा क्यू अपान ए। आवेश का आयतन घनत्व वो रो बराबर हो जाएगा क्यू अपान वी. अनंत लंबाई के एक समान आवेशित तार के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर हो जाएगा one upon two pi epsilon naught lambda upon R, या इसी का एक FORMULA और लिख सकते हैं one upon four pi epsilon naught two lambda upon R. तो अब देख लेते हैं अनंत विस्तार की चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। देखते हैं हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर हो जाएगा sigma upon two epsilon naught, और विद्युत क्षेत्र में आवेशित कण का संतुलन ये देख लेते कैसे होता है, एफ ई बराबर एफ जी, जब दोनों ही ये जो गुरुत्वीय बल है और जो आवेशित बल है वो दोनों जब समान होंगे तो हमारा ये होता है क्यू ई बराबर एम जी। एफ जी का FORMULA जानते होंगे आप लोग क्या होता है एम जी, और एफ ई का इलेक्ट्रिक आवेश जो इलेक्ट्रिक बल होता है उसका बड़ा FORMULA होता है Q E. Thank you so much for watching my video. अब चैप्टर टू का कल हम देखेंगे, चैप्टर टू भी बनकर रेडी है, बस देखना हमें कल है वीडियो। इसके लिए पीडीएफ आप लोगों को अपलोड करने जहाँ पर की जाएगी वो आप लोगों को हमारी कम्युनिटी में बता दिया जाएगा, तो आप लोग वहाँ पर जाकर देख लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।